Hello friends, welcome to Knowledge World Express. <clears throat> जब कभी किसी ऑब्जेक्ट के अलग अलग व्यूज़ दिए हुए होते हैं और उन डिफरेंट व्यूज़ का उपयोग करके हम बहुत ही आसान तरीके से 3D ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर एक फ़नल दिया हुआ है या हमें एक फ़नल बनाना हुआ है जिसकी वॉल थिकनेस सिक्स एम एम है और जिसका हमें टॉप व्यू, side व्यू और front view दिया हुआ है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। side व्यू दिया हुआ है हमें, front view और टॉप व्यू। तो आज हमें इन तीनों डिफरेंट डिफरेंट व्यूज़ का उपयोग करके एक 3D ऑब्जेक्ट बनाना है। तो सबसे पहले हम इन तीन व्यूज़ को बना लेते हैं, या जिस भी ड्राइंग में हमें तीनों व्यू अलग-अलग दिए हुए होते हैं उन तीनों व्यू को हम एक जगह पर रख लेते हैं। अब यहाँ पर टॉप व्यू की जगह हम आइसोमेट्रिक व्यू में सेलेक्ट करते हैं। इसके पश्चात हमें अलग-अलग व्यूज़ को उसके फॉर्म में कन्वर्ट करना है। जैसे यदि हम मान लेते हैं front view कहाँ पर होगा, तो हम जैसा कि ये थ्री एक्सिस देख रहे हैं तो जेड एक्स प्लेन में हम जेड एक्स प्लेन में हम front view को रखते हैं। तो सबसे पहले हम इन सभी डिफरेंट डिफरेंट व्यूज़ को उनके रिस्पेक्टिव प्लेन में हम रख देते हैं उसी तरीके से। तो इसके लिए थ्री डी रोटेट कमांड है, थ्री डी रोटेट कमांड लगाएंगे। तो हमने इसको रोटेट करके front view के रिस्पेक्टिव प्लेन। अब हम side, side व्यू में आते हैं। तो side व्यू में हम इस ऑब्जेक्ट को side से देखते हैं। अब देखिए front view में हम देखेंगे तो हमें कैसे दिखेगा। यहाँ पर जाएंगे front view, तो front view ये हो गया जो कि हमें फ्रंट में दिख रहा है। अब इसके पश्चात हम लेफ्ट व्यू में इस ऑब्जेक्ट को सेट करेंगे। तो इसके लिए फिर से हम थ्री डी रोटेट चलाते हैं। थ्री डी रोटेट, इस ऑब्जेक्ट को हम सिंपल तरीके से पहले तो 90 डिग्री रख लेते हैं ये। इसके पश्चात हम इसी ऑब्जेक्ट को थ्री डी रोटेट करते हैं। जी, हमने इस फॉर्म में कर लिया, side व्यू है। अब हम ध्यान ये देते हैं कि इन तीनों व्यूज़ के ऑब्जेक्ट्स को हम एक ही टॉप लाइन पे रखते हैं। तो ये हम टॉप लाइन हमने मेंटेन कर दिया ये। अब हम इसका लेफ़्ट व्यू देखेंगे तो हमें वही side व्यू दिखेगा। लेफ़्ट व्यू जैसे देखें, ये देखिए आप, वही side व्यू हमारा लेफ़्ट में आ गया। फ्रंट में हम देखेंगे तो front view आ गया। अब बचा हमारा टॉप व्यू। तो हम पहले आइसोमेट्रिक व्यू में जाएंगे, टॉप व्यू को उसी हिसाब से अरेंज कर लेंगे। तो हम थ्री डी रोटेट कर लेते हैं इसको भी।
एक्सिस सेलेक्ट कर लेते हैं और ये ये हो गया। तो हमारा top व्यू ये हो गया। इसको हम मूव कर लेते हैं, मूव यहाँ से उठाते हैं और यहाँ पर हम रख लेते हैं। तो हम जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर इसका top व्यू मैच कराना है हमें, तो इस ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा मैं यहाँ पर मूव करा लेता हूँ ताकि सेंटर में आ जाए। अब हम top व्यू चेक करते हैं। ये देखिए top व्यू मैंने चेक किया, ठीक है, सेंटर में ही है। front view चेक करता हूँ मैं, front view, ये front view हो गया। और लेफ़्ट व्यू मैं चेक करता हूँ तो मेरा लेफ़्ट व्यू हो गया। कुल मिला के मैंने यहाँ पे सिंपल तरीके से तीनों व्यू के उनके रिस्पेक्टिव प्लेन में रख दिया है। ये इस प्लेन में, इस प्लेन में और ये ऑब्जेक्ट इस प्लेन में। अब मैं सिंपल तरीके से इस ऑब्जेक्ट को एक्सट्रूड कर लेता हूँ। एक्सट्रूड, तो सॉलिड्स में जाऊँगा मैं, एक्सट्रूड कमांड चलाऊँगा और इस ऑब्जेक्ट को एक्सट्रूड करके मैं यहाँ कर, यहाँ तक एक्सट्रूड कर लिया। इस इस तरह एक्सट्रूड करना है कि एक ऑब्जेक्ट दूसरे ऑब्जेक्ट में इंटरसेक्ट हो। इसको भी मैं एक्सट्रूड करके या तो इधर कर सकता हूँ या तो अंदर, तो मैं अंदर side करूँगा ताकि ये इंटरसेक्ट हो। ये अब हमें ये top व्यू दिख नहीं रहा तो मैं टू डी वायर फ्रेम में जाता हूँ ताकि मुझे प्रॉपर तरीके से दिखने लगे, और मैं इसको एक्सट्रूड करके नीचे side में एक्सट्रूड कर लेता हूँ। तो ये हमारे तीन ऑब्जेक्ट हो गए। कुल मिला के एक ऑब्जेक्ट ये हो गया, दूसरा ऑब्जेक्ट ये हो गया और तीसरा ऑब्जेक्ट हमारा ये हो गया। ये ऑब्जेक्ट तीसरा वाला, इस ऑब्जेक्ट को पूरी तरह से हम इंटरसेक्ट करा लेते हैं तीनों से। तो ये देखिए थोड़ा सा हल्का सा मूव करके ऊपर करा लूँ ताकि तीनों आपस में पूरी तरह से इंटरसेक्ट हो जाए। अब एक कमांड हमने यहाँ पर देखी है इंटरसेक्ट कमांड, ये यूनियन, सब्ट्रैक्ट और ये इंटरसेक्ट। इस कमांड का मैं उपयोग करूँगा, सेलेक्ट करूँगा इंटरसेक्ट और तीनों जो एक्सट्रूशन हमने सेलेक्ट किए हैं इसको सेलेक्ट करके इंटरप्रेस कर दूँगा। तो आप देख रहे हैं हमारा बड़े सिंपल तरीके से ये थ्री डी ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट हो गया है। तो इस तरह से हम थ्री डी ऑब्जेक्ट बनाते हैं। अब एक शेल कमांड है, जैसा कि दिया हुआ है वॉल थिकनेस सिक्स एम एम इसे करना है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सॉलिड के अंदर शेल कमांड दी हुई है। सिंपली शेल सेलेक्ट करूँगा और जो जो फेस मुझे हटाना है, रिमूव करना है जिस फेस में, वो फेस मैं सेलेक्ट करूँगा। मान लीजिए मैं ये फेस सेलेक्ट कर दिया एक और ये फ्रंट फेस सेलेक्ट कर दिया, तो हमारे पास ये दो फेस रिमूवल हो गई हैं। अब मैं इंटर प्रेस करूँगा और थिकनेस दूंगा, वॉल थिकनेस सिक्स एम एम, तो सॉरी दो यहाँ पर सेलेक्ट हो गई हैं। सिंपल सेल करूँगा, ऑब्जेक्ट सेलेक्ट किया और मुझे ये फेस रिमूव करनी है एवं ये फेस, दोनों फेस को मैंने सेलेक्ट कर दिया, इंटर प्रेस कर दिया। अब इसके बाद पूछ रहा है enter the shell offset thick distance, तो मैं सिक्स एम एम दे के इंटर प्रेस कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं सिंपल तरीके से हमारा ये फनल रेडी हो गया है, जिसकी वॉल थिकनेस सिक्स एम एम है। और देखिए कितना कॉम्प्लिकेटेड टाइप में ऑब्जेक्ट था, इसको हम आसानी से डिफरेंट डिफरेंट व्यू का उपयोग करके इसको हम बना लिए। तो इस तरह हम 2D ऑब्जेक्ट को 3D ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करते हैं। और इसका यदि हम इसको रियलिस्टिक में जाएंगे तो इस तरह आएगा, और इसकी लेयर चेंज करने पे इसका हम कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर लेयर मान लीजिए मैं बाई चांस ये दे देता हूँ, तो ये इसका रिस्पेक्टिव कलर आ जाता है। कोई भी कलर दे सकते हैं, जो हमें समझ में आए वो कलर हम यहाँ पर दे के ऑब्जेक्ट को बना सकते हैं। ये तो इस तरह से हम 2D ऑब्जेक्ट को 3D ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करते हैं। और यह बहुत ही इंपॉर्टेंट कमांड है जिसका पर्पस हमें यूज़ करने के बाद समझ में आता है। ये इंटरसेक्ट कमांड जो होती है इसका पर्पस जब हम यूज़ कर लेते हैं और इस तरह के कॉम्प्लिकेटेड ऑब्जेक्ट बनाते हैं वहाँ पर समझ में आता है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। कोई डाउट हो आप कमेंट ज़रूर करें।